नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है। आज हम Garmiyo Me Tarbuj Khane ke 10 Fayde जानेंगे। हाइड्रेशन। तरबूज बानवे प्रतिशत पानी से बना होता है, जो गर्मी में शरीर को हाइड्रेट रखने में मदद करता है। पोषक तत्व। तरबूज में vitamin A, C, potassium, magnesium और लाइकोपीन जैसे महत्वपूर्ण पोषक तत्व होते हैं। पाचन। तरबूज में फाइबर होता है जो पाचन क्रिया को बेहतर बनाने में मदद करता है। वजन घटाना। तरबूज में कैलोरी कम होती है और यह आपको लंबे समय तक भरा हुआ महसूस कराता है, जो वजन घटाने में मदद कर सकता है। रक्तचाप। तरबूज में पोटेशियम होता है जो रक्तचाप को नियंत्रित करने में मदद करता है। हृदय स्वास्थ्य। तरबूज में लाइकोपीन होता है जो हृदय रोगों के खतरे को कम करने में मदद करता है। त्वचा। तरबूज में विटामिन ए और सी होता है जो त्वचा को स्वस्थ और चमकदार बनाने में मदद करता है। कैंसर। तरबूज में लाइकोपीन होता है जो कुछ प्रकार के कैंसर के खतरे को कम करने में मदद करता है। मांसपेशियों की थकान। तरबूज में इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं जो मांसपेशियों की थकान को कम करने में मदद करते हैं। ऊर्जा। तरबूज में प्राकृतिक शर्करा होती है जो आपको ऊर्जा प्रदान करती है। ध्यान दें, तरबूज का अधिक सेवन न करें क्योंकि इससे दस्त और पेट फूलने जैसी समस्याएं हो सकती हैं। गर्मी के मौसम में तरबूज का सेवन करने से आपको लू से बचने में मदद मिल सकती है। तरबूज का सेवन करने से आपके शरीर का तापमान नियंत्रित रहता है। तरबूज का सेवन करने से आपके शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। गर्मियों में तरबूज का सेवन करने के लिए कुछ सुझाव। तरबूज को ठंडा करके खाएं। तरबूज का जूस बनाकर पी सकते हैं। तरबूज की सलाद बनाकर खा सकते हैं। तरबूज की स्मूदी बनाकर पी सकते हैं। ये भी ध्यान रखें, तरबूज खरीदते समय हमेशा ताज़ा और पका हुआ तरबूज चुनें। तरबूज को काटने के बाद उसे फ्रिज में रखें और दो माइनस तीन दिनों के अंदर खा लें। तरबूज का सेवन करने से पहले उसे अच्छी तरह से धो लें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।